जय हिंद सभी फौजी बंधुओं, फौजी पेंशनर। आज हम सब sparsh Pension के कारण कितने तकलीफ में हैं। मेरा एक वीडियो था बड़ा ही प्रसिद्ध, कितना लाभदायक या कितना आरामदायक या कितना तकलीफदायक, इस पर हमारे एक मित्र, आप देख पा रहे होंगे स्क्रीन पर, उमेद पचार, इन ये कहाँ से बिलोंग करते हैं यह तो इन्होंने नहीं लिखा है अपने बारे में, पर इनकी जो कमेंट है हमारे दिल को छू गई और हमें लगा कि आप सबों के साथ सच में साझा करना चाहिए। मुझे पूरी उम्मीद है यह इनकी कमेंट व्यक्तिगत बेशक है, पर यह आप सबों के दिलों की कमेंट को यह प्रतिनिधित्व कर रहे हैं। इनका जो कमेंट है मैं आपको पढ़ के सुनाता हूं एज it is. इस देश के मेट्रो सिटी के एसी कमरों में बैठकर हमारे जिन डिजिटल महाज्ञानियों ने हमारे सभी भूतपूर्व सैनिकों, बुजुर्ग वीरांगनाओं, जो पेंशनर हैं, फैमिली पेंशनर हैं, उनकी pension जो बैंक में होती थी, जो कि पीडीए के काम करते थे, की जगह अब sparsh नामक नए सिस्टम से करने का यह जो नया नियम बनाया है, उससे आज हमारे ज्यादातर बुजुर्ग भूतपूर्व सैनिकों, बुजुर्ग वीरांगनाओं को बहुत ही ज्यादा परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। और आजकल उनको इसके सिस्टम की जानकारी प्राप्त करने के लिए दर दर की ठोकरें खानी पड़ रही है। आजकल इन सभी बुजुर्गों को कोई तो बीमार है, किसी की आंखों की रोशनी कम है, या किसी को कानों से सुनाई कम दे रहा है, नहीं दे रहा है, और कोई जो बिना सहारे के चलने फिरने में असमर्थ है, या किसी के बुढ़ापे में फिंगरप्रिंट काम नहीं करते हैं। उन सबको आज अपने परिवार के किसी सदस्य का सहारा लेकर या उनकी उंगली पकड़कर अपने आसपास के ई मित्र वालों के चक्कर लगाने के लिए मजबूर कर दिया गया है। सबसे बड़ी समस्या तो तब सामने आती है जब ज्यादातर ई मित्र वाले इस sparsh नामक सिस्टम को ऑपरेट करना ही नहीं जानते, या जिन ई मित्र वालों को काम करते हुए sparsh को ऑपरेट करना आ गया, वो इसके पूरे प्रोसीजर में लगने वाले ज्यादा समय के कारण इस कार्य को करने के लिए जल्दी से हाँ नहीं करते या फिर मन माफिक ज्यादा फीस मांगते हैं। क्योंकि ई मित्र वाला इसमें जब तक एक भूतपूर्व सैनिक के डाटा की खानापूर्ति पूरी करेगा, उतने समय में तो वह किसी 5 से 7 कस्टमरों के फॉर्म वगैरह भरकर अपनी कमाई ज्यादा करना चाहेगा। वर्तमान में हमारे देश के सभी भूतपूर्व सैनिक दिल्ली देश के या किसी मेट्रो सिटी में नहीं रहते हैं, गांवों और ठानियों में भी निवास करते हैं, जहां पर अभी तक हर तरह की सभी सूचनाएं समय पर नहीं पहुंचती है।
आज शहरों में तो करीब करीब सभी तकनीकी सरकारी सुविधाएं मिलती हैं, लेकिन आज भी हमारे देश के बहुत से दूर दराज के गांवों ठाणियों में नेट या लाइट या एंड्रॉयड फोन वाली सुविधाएं उपलब्ध नहीं होने के कारण यह sparsh नामक मुसीबत बहुत से भूतपूर्व सैनिकों के लिए पहाड़ बना हुआ है। हमारे गांव ठाणियों के ज्यादातर भूतपूर्व सैनिकों को इस sparsh नामक मुसीबत का पता ही तब चला जब वो बैंक में प्रतिवर्ष की भांति नवंबर में अपना जीवित प्रमाण पत्र जमा करने गए। तब बैंक से इनका ज्ञान मिलना शुरू हुआ कि अब अपना लाइफ सर्टिफिकेट ऑनलाइन sparsh में ही अपलोड करवाऊं, और फिर शुरू हो गई उनकी नींद उड़ाने वाली असली परेशानी। तो आप यह देख पा रहे होंगे कि किस प्रकार इन साहब जो हैं हमारे, इन्होंने लिखा है अपना व्यक्तिगत विचार उम्मीद पचर साहब ने। सचमुच यह हमारे हृदय को स्पर्श कर रहा है और यह सिर्फ इनका ही नहीं है, यह हम सबों में से सबका है। हमने अभी तक sparsh से संबंधित कई वीडियो बनाया, आप देख पा रहे होंगे हर दिन मैं वीडियो लगभग आप सबों को ट्रेनिंग के लिए हर दिन बनाता हूं। लगभग जब भी हमें समय मिलता अपने व्यस्त दिनचर्या से मैं समय निकालता हूं अलग-अलग sparsh के पहलुओं पर। अभी तक लगभग 100 वीडियो मैं बना चुका हूं। मुझे उम्मीद है हमारे वीडियो इन सारी तकलीफों जो उम्मीद साहब ने समक्ष हम सबों के समक्ष रखा है कहीं ना कहीं मदद कर रहा होगा। और आपको अगर लगता है कि कोई और बिंदु है जहां हमारी वीडियो कवर नहीं हो पा रही है तो आप जरूर हमें कमेंट के जरिए बताइए, अपना सजेशन बताइए। अगर कोई त्रुटियां रह गई है हमारी वीडियो में तो वह भी हमें बताएं, ताकि और बेहतर से बेहतर वीडियो आपके समक्ष ला सकूं, ताकि इस sparsh टीम तक भी यह बात पहुंच सके कि हमारे पेंशनर जिनके लिए यह sparsh बनाई गई है उन्हें यह आराम नहीं तकलीफ दे रहा है। तो आप जब तक अपना तकलीफ हम तक जाहिर नहीं करेंगे, मीडिया में जाहिर नहीं करेंगे, तो डाटा एनालिसिस नहीं होगा और उस शीर्ष पर बैठे हुए व्यक्तियों तक पहुंच नहीं पाएगा। तो आप चाहते हैं कि आपके जो तकलीफ हो रही है वह आगे भी जाए और वो तकलीफ के बदले समाधान बनकर आए, तो जरूर आप कमेंट करें। और हाँ मित्रों, एक फौजी मित्र होने के कारण आप सभी फौजी पेंशनर से मैं आग्रह करता हूं, विनम्र निवेदन करता हूं, आप हमारे चैनल को Subscribe करें, Subscribe करके लाइक करें, कमेंट करें, ताकि हमारे चैनल को भी आपके जीवन की तरह ही एक बेहतर विकास और वृद्धि का अवसर मिले, ताकि और भी बड़ी से बड़ी टीम, बड़ी से बड़ी हाईली स्किल्ड टीम मैं इस कार्य में लगा सकूं, ताकि आपको और भी ज्यादा प्रमाणिक वीडियो पहुंचा सकूं। इसी तरह से हमारा निरंतर प्रयास जारी रहेगा और sparsh की सभी वीडियो, उससे सारी संबंधित कष्ट संबंधित वीडियो आपको दे सकूं। और orop का भी सीरीज मैं स्टार्ट किया हूं, orop के ही सभी टेबल को मैं समझाने का बारी-बारी से प्रयास करूंगा। और अंत में मैं Narendra Kumar, wellness consultant, entrepreneur trainer, अपने दिल की गहराइयों से मैं आपको आभार प्रकट करता हूं, क्योंकि आप अपने जीवन का बहुमूल्य समय हमारे साथ बिताते हैं और इसीलिए हमारे ऊपर और भी जिम्मेवारी हो जाती है कि और भी सरलतम तरीके से कठिनतम समस्याओं को आप तक मैं पहुंचा सकूं। बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ बने रहने के लिए। फिर से मैं आता हूं sparsh और orop से संबंधित कई तरह की तमाम समस्याओं को लेकर। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।